Hello friends, welcome to Wit Above Par once again today. तो आज यानी कि 8 जुलाई से रिजल्ट सीजन की शुरुआत हो जाएगी। पहले हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ही लिया है, टीसीएस के रिजल्ट आने वाले हैं, उसके ऊपर हम लोग देखेंगे किस टाइप के रिजल्ट आते हैं, क्या प्राइस एक्शन के ऊपर इंपैक्ट पड़ सकता है। कल की बात करें यानी कि नाइन्थ ऑफ जुलाई मार्केट तो रहेंगे क्लोज, लेकिन एक इंपॉर्टेंट कंपनी के रिजल्ट आएंगे जिसका नाम है डी मार्ट। सबकी निगाहें इस पर टिकी हुई हैं क्योंकि यहां पर टॉप लाइन में कुछ प्रेशर बनने की बात की जा रही है, यानी कि हो सकता है रेवेन्यूज के अंदर थोड़ा बहुत डिक्लाइन देखने को मिले। बट let's see कल किस टाइप के ये लोग अपने Q1 results declare करते हैं, उसके बेसिस पर हम लोग आगे का कोई सेटअप जानने की करेंगे कोशिश। Now the condition is that इस वीडियो में मैं आपके सामने AARTI INDUSTRIES लिमिटेड का स्टॉक लेके आऊं। यहां पर हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि क्या अब इस स्टॉक के अंदर जो इतनी गिरावट हो चुकी है, यहां से कोई पोजीशन बनती है क्या लेने वाली? क्या हम लोग यहां पर ये मान लें कि इस स्टॉक के अंदर एक बॉटम फॉर्मेशन हो चुका है, बेस फॉर्मेशन हो चुका है, क्योंकि इसने एक ट्रेंड लाइन को, एक short term to medium term की ट्रेंड लाइन को ऑलरेडी क्रैक कर दिया है, अपर साइड में ब्रीच कर दिया है। और अब अगर ये ऊपर की तरफ निकलता है तो 50 डेमा इसके लिए पहले टारगेट हो सकते हैं। 50 डेमा जो कि इस वक्त अगर आप देखें 751 के ऊपर सिचुएटेड है। एक चीज आप बहुत क्लियरली देख पा रहे होंगे इसके प्राइस सेक्शन से कि 200 डेमा, 100 डेमा और 50 डेमा के नीचे इस वक्त ये ट्रैवल कर रहा है, तो एक एक्सट्रीम बेयरिश कैटेगरी के अंदर ये स्टॉक काम करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसके अंदर अगर कोई भी अप साइड के अंदर बाय साइड में पोजीशन अगर बनेगी तो फिर वो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ बननी चाहिए। लेकिन एक पॉजिटिव बात सिर्फ यही मुझे नजर आ रही है कि इसके रिजल्ट्स के अंदर आने वाले दिनों में एक पॉजिटिव इंडिकेशन देखने को मिल सकता है, जिस तरीके से डोमेस्टिक ब्रोकरेज फर्म्स ने यहां पर एस्टिमेट्स बताए हैं। केमिकल सेक्टर के अंदर एक अच्छा खासा बूम देखने को मिल सकता है और AARTI INDUSTRIES उसमें से एक प्रोमिनेंट कंटेंडर हो सकता है, जिसमें 21.5% के प्रॉफिट के अंदर, पैट के अंदर इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है ईयर ऑन ईयर के बेसिस पर, ऐसा कहना है एनालिस्ट का। उसके बेसिस पर अगर हम लोग समझें तो काफी अच्छा मोमेंटम जो एक्चुअली में इसको 100 डेमा के आसपास लेके जाने में आ, कामयाब हो पाए, ऐसा हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं फिलहाल की सिचुएशंस को देखते हुए। देखिए कोई भी बड़ा ब्रेकआउट आएगा, मैंने आपको बताया इसके अंदर भी वॉल्यूम्स की जरूरत होगी। आप देखिए जब बड़े ब्रेकआउट्स आते हैं या ब्रेकडाउन्स आते हैं तो यहां पर वॉल्यूम्स की जरूरत पड़ती है। जब भी स्टॉक के अंदर वॉल्यूम ज्यादा होंगे तभी वो सस्टेनेबल बेसिस पर अपने उस मूव को कंटिन्यू कर पाएगा जिस डायरेक्शन में वो चल रहा हो। अब इस डायरेक्शन में इसने क्या किया, यहां पर एक बेस बनाया, फाइन, 668 के आसपास के इसके बेस फॉर्मेशन है यहां पर जो हुई थी अभी 20 जून को, वहां पर वापस से एक बार बेस बना के ये आप कह सकते हैं कि डबल बॉटम फॉर्मेशन जैसी कंडीशन यहां पर आ, इवॉल्व होती हुई नजर आ रही है। नाउ अगर ये रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होते हैं, और कौन से रेजिस्टेंस लेवल है टू बी वेरी प्रिसाइज अगर हम इसको मार्क करने की कोशिश करें तो ये आ रहे हैं हमारे पास में तकरीबन 730 के, 730 रुपए के ये रेजिस्टेंस लेवल अगर निकालता है तो एक बड़ा ब्रेकआउट आपको इस स्टॉक में देखने को मिल सकता है। लेकिन again this breakout condition is also subjected to this thing कि यहां पर वॉल्यूम्स का एक्यूमुलेशन, वॉल्यूम्स का ट्रेडिंग ज्यादा होनी चाहिए जो अभी तक नहीं दिखाई दे रही है। तो इसलिए मैं कोई एडवांस ब्रेकआउट की स्टेज में AARTI INDUSTRIES को आता हुआ नहीं देख रहा हूं, क्योंकि वॉल्यूम्स यहां से नदारद है, वॉल्यूम्स को आना ही पड़ेगा अगर यहां पर कोई बड़ा ब्रेकआउट यहां पर हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो एक और टाइम फ्रेम पर इसको हम लोग थोड़ा सा इवेल्युएट करने की कोशिश करते हैं। आप ये देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूं कहां पर, ये मैं आपसे बात कर रहा हूं वीकली चार्ट्स के ऊपर। वीकली चार्ट्स पर प्राइस एक्शन आप समझने की कोशिश कीजिए कि आपको यहां से ये चीज दिखाई दे रही है कि इस स्टॉक में कोई बड़ा मोमेंटम क्रिएट हो सकता है। आप देखिए इसने अपने स्प्लिट या BONUS जो भी इसके अंदर आया था, ये जब ये एडजस्ट हुआ था उसके बाद में एक तय रेंज के अंदर काम करते हुए दिखाया, एंड लेटर ऑन फिर इसने उस लेवल को भी, लोएस्ट रेंज को भी ब्रेक करके एक नीचे की तरफ ब्रेकडाउन दिया हुआ है। फाइन, तो कंडीशन इसके अंदर मोमेंटम की तभी क्रिएट होंगी जब इस लेवल को वो डिसाइसिवली क्रॉस कर देगा। And not to be very precise, ये जो लेवल्स हैं तकरीबन 840 रुपए के आसपास आते हुए नजर आ रहे हैं। अगर मैं इसको बेस मानता हूं, 840 850 रुपए के आसपास के वो लेवल्स हैं जहां पर इसको एक बार डिसाइसिवली लेवल क्रॉस करने होंगे तभी इसके अंदर कोई बड़ा सस्टेनेबल मूव आते हुए देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल आरएसआई की अगर हम लोग बात करें वीकली चार्ट्स के ऊपर, जो इस वक्त 40 के भी नीचे है, 40 के बिलो का आरएसआई है, इसलिए डायरेक्शन कोई बहुत इंपॉर्टेंस नहीं रखती है। एक वीक आरएसआई सिनेरियो के अंदर वीकली चार्ट्स पर दिखाई दे रहा है। एक बड़ा मोमेंटम फिलहाल तो आने के चांसेस यहाँ कम नजर आते हैं, लेकिन फिर भी अगर हम लोग देखें कि अगर कोई पोजीशन बनानी है, हम लोग ये चीज दिमाग में रखें कि ये bottom out हो चुका है, तो मेरे ख्याल से ये 680 के लेवल्स को आपको एक सपोर्ट स्टॉप लॉस बनाना चाहिए। इस स्टॉप लॉस के साथ में आप पोजीशंस बना सकते हैं। आपका पहला टारगेट ये 50 डेज का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हो सकते हैं, जो यहां पर देखिए आते हुए नजर आ रहे हैं 750 के आसपास के 750 रुपए के पहले टारगेट हो सकते हैं इस स्टॉक में। ये स्टॉक इन लेवल के आसपास पहुंचे तो आपको प्रॉफिट बुक करना रहेगा, ना कि आपको वेट करना है, क्योंकि ये एक बहुत हैवी रेजिस्टेंस का एरिया बन सकता है किसी भी कंडीशन में ऊपर की तरफ निकलते हुए। तो AARTI INDUSTRIES में क्लियर बॉटम बन चुका है क्या, ये हम लोग कॉन्फिडेंस के साथ नहीं कह सकते क्योंकि प्राइस एक्शन इस टाइप की सिचुएशन नहीं दिखा रहा है। जब तक कोई बड़ा पुल बैक या फिर वो पुल बैक एक स्ट्रेंथ के साथ में किसी रिवर्सल में कन्वर्ट ना हो जाए, तब तक यहां पर पॉसिबिलिटीज बहुत कम है कि इसके अंदर कोई बड़ा ब्रेकआउट आने वाला है। फाइन, इसलिए आपको थोड़ा सा कॉशियस होकर इसके अंदर कोई भी मूव बनाना होगा। आज की कंडीशन में अगर आप देखें, अच्छी बात क्या है कि 41% से ज्यादा की डिलीवरी परसेंटेज दिखाई दे रही है।
20 जून का सिक्स सिक्सटी एट रुपीज का भी हमने देखा, ये 52 वीक लो है इसका, ये अल्टीमेट सपोर्ट होगा, ये ब्रेक हुआ तो फिर नेगेटिव साइड में और ये स्टॉक जाता हुआ दिखाई दे सकता है। बट देखिए, क्योंकि रिजल्ट सीजन ऑन है एंड यहां पर एक अच्छा खासा एस्टीमेट लगाया जा रहा है ब्रोकरेज फर्म्स के द्वारा, तो मुझे ऐसा लगता है कि जो डेढ़ परसेंट की तेजी आप, आज आपको देखने को मिली है, ऐसी अगर दो या तीन ट्रेडिंग सेशंस में देखने को मिल जाए तो शायद एक बैरियर जो 50 डेमा का है वो एक क्रॉस करके ऊपर की तरफ निकल जाएगा एंड then फिर ये 50 डेमा ही इसके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन सकता है। तो let's hope for the best कि ये 50 डेमा को क्रॉस करके ऊपर की तरफ निकले एंड यही आपके टारगेट हो सकते हैं। स्टॉप लॉस मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, तकरीबन पैंतीस रुपए नीचे का स्टॉप लॉस आपको रखना है और पैंतीस रुपए ऊपर ही आपके टारगेट है। तो रिस्क टू रिवॉर्ड जो आपके सामने आ रहा है तो वो वन इज टू वन का आ रहा है, तो काफी ज्यादा फेवरेबल है अगर आप एक या दो तीन दिन की ट्रेड इसके स्टॉक के अंदर देखना चाहते हैं तो। आई होप सारे टेक्निकल पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे, स्ट्रैटेजी कैसी बिल्डअप करनी है वो भी आपको समझ में आएगी AARTI INDUSTRIES को लेके। हाँ, उन लोगों के लिए सबसे बड़ा सवाल ये होता है कि जिन लोगों ने हायर लेवल पर पोजीशन बनाई है, क्या वो अभी भी रुके रहे या फिर यहां से निकल के अपनी पोजीशन कहीं और बनाए। तो यहां पर वही बात है कि अगर 668 के लेवल निकलते हैं तो ये फर्दर और डाउन जाएगा, तब यहां से एग्जिट कर दीजिएगा। 668 रुपीस का आप भी स्टॉप लॉस लगा के रखिए। अगर इन लेवल्स पर बॉटम फॉर्म हो चुका है देन ये लेवल्स कभी भी वापस ट्राई नहीं होंगे फिलहाल की कंडीशन के हिसाब से, और आप डेफिनेटली अपनी पोजीशन से एक या तो प्रॉफिट में या फिर एक नो लॉस नो प्रॉफिट के अंदर एग्जिट कर सकते हैं। हाँ, अगर ये नीचे की तरफ निकलते हैं तो फिर और नीचे के लेवल्स यानी कि एक बेरिश टेरिटरी के अंदर फर्दर ये स्टॉक जाता हुआ नजर आएगा। तो वेट एंड वॉच करना है उन लोगों के लिए जो अभी लॉस में चल रहे हैं, जिनके पास में पोजीशन हायर लेवल्स पर है, स्टॉप लॉस लगा के वो इंतजार कर सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो। अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। इसे ठीक पहले वाली वीडियो में हम लोग टाटा पावर के ऊपर ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं, तो वो वीडियो भी आप जाकर जरूर चेक कर सकते हैं। आज फ्राइडे है, इसलिए निफ्टी की वीडियो नहीं आएगी। मैं आपके साथ में निफ्टी की वीडियो में जुड़ूंगा संडे की इवनिंग में। लेकिन बिफोर दैट काफी सारी और वीडियोस लाइन अप है, तो बने रहिए Wit Above Par के साथ में। मिलता हूं बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.